हलो फ्रेंड्स वेलकम तू मैं यूटूब चैनल एम अरबास टुड़े आइविल स्टार्ट आओ चैप्टर नमबर थ्री और फिर इनसे आटी बुक कोडिनेट जोयमेट्री आज हम लोग एक्सरसाइज 3.2 का कोसर नमबर 2 को सौल करेंगे ये भी इंपॉर्टिन कोसर है और इसको सॉल्ब करेंगे मिंस इस कोसरन का ऐंसर देंगे तो कोसर नमबर 2 कह रहा है सी फिगर 3.14 यहां तो मैंने कोई फिगर नहीं बनाया है पर आपको दिखाओगा फिगर कहांपे है सो सी फिगर 3.14 एंड वाइट दफ पालॉइंग मिंस यहां पर वहाँ पे एक figure दिया हुआ है और उस figure के help से यहाँ पे जो लिखा हुआ ने 8 portion इस 8 portion का आपको क्या करना है answer बतलाना है है न सर्थ क्या बतलाना है 8 question का सवाल का इन सारे question का answer देना है किस figure के help से मैं आपको figure को दिखलाता हूँ तो यहीं हमारा figure है 3.14 ठीक है सर इसी figure की help से हम लोगो क्या करना है मतलब उस question का answer देना है तो चलिए question का answer देते है एक एक करके पढ़के है न सर तो first question है हमारा the coordinate of B means figure 3.1 में जो दिया हुआ है वहाँ पी एक naming क्या होगा B तो उस B में आपको coordinate बताना है means उस B point का coordinate क्या होगा तो चलिए इसको बतलाते हैं हम लोग figure के help से तो यहाँ भी यह आपका figure है 3.14 इस figure में इस line को x axis कहते हैं इस line को y axis कहते हैं और यह दोनो land जिस point से cut करता है इस point को origin करते हैं कहते हैं और यह दोनो land means x axis और y axis इस plane को four parts में divide करता है first second third four और इस fourth part का नाम होता है quadrant तो हम लोगा question यह कहा रहा था question था the coordinate of B means B का coordinate बतलाना है तो sir B कहां पे है तो इस figure में B यहां पे है तो इस B का coordinate इस point का coordinate बतलाते हैं तो चलिए coordinate का point बतलाने के लिए हम लोगों सबसे पहले यहां पे जो axis write करते हैं मिन सबसे पहला coordinate write करते हैं वो x वाला तो यहां पे यह आपका है यह siard आपका x axis है तो x कितने इसर यहां पे minus 5 और उसके दो y आपका जो होता है यह distance y है तो y कितने इसर यहां से देखिए 1, 2 तो y axis आपका 2 है 1 2 और x axis आपका है minus fab तो सबसे पहला x होता है उसके बद y होता है तो b का coordinate है minus fab comma 2 तो इसको write करेंगे हम लोग यहाँ पे है न सर तो b का coordinate क्या है minus fab comma 2 तो वही यहाँ पे लिखेंगे इसका coordinate b का coordinate है minus fab comma 2 I hope समझ में आया होगा तो second part को भी solve करें हम लोग तो second part क्या है हमारा the coordinates of c जिस परकर हमने coordinate b का coordinate बता है उसी परकर figure के help से हम लोग को c का coordinate बताना है कि c point में क्या coordinate होगा तो देखिए यहाँ पे तो इस figure में c कहा है सर तो देखें यह b है यह d है तो c देखें यहाँ पे तो C ये रहा, है न सर, तो ये C है, तो सबसे पहले जो हमनों coordinate right करते हैं यहाँ पे, तो सबसे पहले यहाँ पे X लिखते हैं, उसके तो Y लिखते हैं, तो देखे एक्स क्या है सर हमारा, तो ये जो है, ये आपको land दिख रहा है, ये sad वाला, ये आपका X axis है, तो X देखे यहा कौन सा, तो ये land आपको Y है, तो Y कितने सर हमारा यहाँ पे, minus fab, देखे, Y है, minus fab, means, इस C का coordinate है, fab, minus fab, ये सबसे पहले आपका X होता है, उसके बद Y होता है, तो X है आपका plus fab, और Y आपका minus fab, तो इसको write करते हैं, कि C का coordinate है, fab, minus 5, तो वही मैं write कर रहा हूं, कि C का जो coordinate है, वह 5, minus fab है, अब third part क्या कह रहा है, उसको भी समझते हैं, और एक बात और सर, time का use कि जिए, miss use ने कि जिए, अभी आप यहाँ पे पढ़ रहे हैं, तो आप उन लोगों से अलग हो गया है, जो लोग पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, means आप अपने exam के preparation में लगे हुए, सैद इस से, इसके knowledge से, आपके exam में यह question आ जाए, तो आप इस question को तो solve कर दोगे न, इसलिए time का हमेशा use करें, एक एक पल को खुसी से जिए, तो third question है हमारा, the point identified by the coordinates, minus 3, minus fab, means आपको यह बतलाना है, ऐसा कौन सा point है, जिसका coordinate, minus 3, minus fab होगा, और उस point का नाम बतलाना है, जैसे कि यहाँ पर b का coordinates का नाम, जैसे कि यहाँ पूछ रहा था, कि b का coordinate क्या था, तो हमने यह बतलाया था, minus 5, 2 है, उसी पर कर यहाँ पर coordinate दे रखा है, पर उस point का नाम बतलाना, कि कौन से point पर minus 3, minus 5 है, तो चलिए figure में देखते हैं हम लोग, कि minus 3, minus 5 कहा है, तो हम लोग को minus 3, minus 5 को coordinate ढूण ले के लिए, हम लोग को जानना पड़ेगा यह, कि यह सबसे पहरा जो आपका होता है, यह x-axis होता है, तो यह आपका negative में है, x है, comma, y आपका वो भी है, negative में है, तो हम लोग देखते हैं, इस fourth quadrant में, यह जो quadrant होता है, देखें सर यह quadrant, तो यह o x, यह quadrant प positive में है, और y-axis में positive है, उसी परकार हम लोग इस second quadrant में, second quadrant पे हम लोग देखते हैं, कि यह किस परकार quadrant है, तो इस देखें कि यह आपका negative x होता है, तो यहाँ पर सबसे पहले, यह x-олог Hebrew होता है, और y आपका देखी उपर है positive है, means, यह quadrant negative और positive में है, अब third quadrant को हम लोग सब्सक्राइब यह तो आपको sound के सब्सक्राइब होता है और तो यहाँ नेकितिव नेकितिव होता है उसी पर पर यह पहले x को Andre करते हैं उसके можете होता है तो x-axis यह सब्सक्राइब होता नीचे होता है है न सर तो उसी पर कर देखिए नेगेटिव में है नेगेटिव में मिस नेगेटिव नेगेटिव किस क्वाडिन में होता है तो थर्ड क्वाडिन में होता है तो थर्ड क्वाडिन में देख रहा है नेगेटिव नेगेटिव में X-3 तो X-3 है और Y-5 तो x है minus 3 तो y आपका है minus 5 मिन्स x है minus 3 और y आपका minus 5 मिन्स ये point minus 3 देखे सर ये point आपका है minus 3, minus 5 मिन्स ये e point एक ऐसा point है जहाँ पे आपका जो coordinate है minus 3, minus 5 मिल चुका है यही ने question कह रहा था कि minus 3 और minus 5 के point को आपका identify करना था बतलाना था तो y point आपका जो है वो minus 3, minus 5 है तो इसको भी write करेंगे तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे जगा नहीं तो मैं इसको उपर में लिख देता हूँ कि वो आपका जो point है वो y point है जहाँ पे coordinate minus 3, minus 5 है अब fourth part है उसी पर का same question है the point identified by the coordinates आपको एक point identified करना है जिसका coordinate given है 2, minus 5 तो उस point का नाम बतलाना है तो चलिए same question नाम बतलाते है है नसर्थ तो उसी पर कर हम लोग बताते हैं 2, minus 4 कहाँ पे है तो यह सबसे पहला जो axis होता है यह x axis होता है यह आपका y axis होता है तो x यहाँ positive है y आपका negative है तो सुरू में plus और minus वाला axis कौन सा होता है तो देखे यह आपका fourth quadrant आपका first में आपका होता है positive ही negative तो इसी quadrant में ढूंडेंगे ताकि आसानी होता है यह ढूंडना अब देखने 2, x आपका 2 है तो x आपका 2 यहाँ पे रहा और minus 4, तो minus 4 कहाँ है means यह point आपका जो है यह x है means यहाँ से यह x है और यह जो आपका लेन है यह y है यह x और यह y x में आपका 2 है positive में 2 और y आपका negative minus 4 तो g point एक ऐसा point है जहाँ पे 2, minus 4 point है और उस point का नाम है g तो इसी z को identify करना था तो इसी point को हम लिखेंगे कि वो point g है जहाँ पे 2, minus 4 है तो चलिए इसको write करते हैं तो वही हमने write करा देखिए यहाँ पे g एक ऐसा point है जिसका coordinate 2, minus 4 है अब उसी पर करना हम लोग fifth part को solve करते हैं the abscess है of the point d सबसे पहला आपको d का coordinate ढूणना है और d का coordinate जैसी कि आपको पता है कि यह coordinate हो तो यहाँ पे x और y coordinate है ठीक है तो abscess किसे कहते हैं सबसे पहले जिस समझे यह coordinate में जो x वाला term होता है उस x वाले term को क्या कहते हैं abscess तो सबसे पहले आप coordinate में d coordinate के ढूणडे हुए और उस d coordinate में x का जो point होगा वो X का point क्या है means abscissa क्या वही पूछा जा रहा है X यहाँ पे नहीं बोला आपसे पूछा जा रहा है कि abscissa क्या है तो X axis या abscissa दोनों same ही चीज होता है तो X axis means abscissa पूछ रहा है D point का तो सबसे पहले हम लोग D point ढूणते हैं तो इस figure में sir D point देखे कहा है यह B है देखे D यहाँ पे रहा तो D point का सबसे पहले हम लोग यहाँ पे इसका coordinate देखते हैं तो सबसे पहले देखे 6 कहां पे 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह 6 पे है तो X axis आपका 6 हो गया अब Y axis कहा देखे 1, 2, तो Y axis यह वाला हो गया तो यह आपका Y axis 2 तो सबसे पहला आपका X होता है उसके बाद Y होता है तो X को ही क्या कहते है Epsisa Epsisa ठीक है sir तो इसका मतलब जो हमारा Epsisa है Epsisa है यह Epsisa हमारा देखे क्या हो गया यह 6 means D coordinate का Epsisa 6 है तो उसी चीज़ को मैं write कर रहा हूं कि Epsisa of the point D is क्या है 6 है ठीक है अब यहाँ पे आपका 6 question है The ordinate of the point H H का ordinate क्या हो आपको बतलाना है H point का ordinate मैंने बताए कि X को कहते हैं Epsisa तो इस Y को कहते हैं sir ordinate तो सबसे पहले हम लोग को H point ढूणना होगा और उसमें ordinate ढूणना होगा तो figure की help से देखते हैं बस थंडे मिजास से solve करें तो देखिए हमारा H point कहा है यह रहा हमारा H point सबसे पहले इसका को ओडिनेट लिखते हैं तो देखिए sir coordinate सबसे पहले X axis का coordinate लिखते हैं तो X axis का coordinate देखिए 1, 2, 3, 4, 5 तो 5 पे हैं देखें 5 से आया है तो सबसे पहले होगा मैनस 5 और Y co-ordinate देखे Polish 1 2 3 3 पे देखे 3 पे गया है तो Y co-ordinate आपका मैनस 3 अब देखे इसे कहते एपसी सा X को कहते एपसी सा और इस Y को कहते और लेज़ी यह आपका है और दीनेट तो इस ordinate का क्या नाम हो गया मैनस 3 इस ordinate का नाम हो गया मैनस 3 तो वही write करेंगे हम लोग तो वही मैं write कर रहा हूँ the ordinate of the point H is आपको होगे यहाँ पे मैनस 3 अब आपका 7 पार्ट है the coordinate of point L the coordinate point of L L का coordinate क्या है जैसे first second question को solve कर रहा है वैसे इसको भी करना है तो figure के help से इसको भी देखते है तो इस figure में L point कहा है तो sir L point यह रहा देखिए R कहीं पे तो नहीं नहीं है L यहीं पे है अब देखिए यह आपका axis के उपर में है तो जब भी axis के यह किस axis के उपर में है यह L Y axis के उपर में जब भी आपका किसी भी axis के उपर में वो point हो, means अभी y axis पे है, तो y coordinate जिस axis पे होगा, वो y coordinate तो की मैंने, y coordinate आपका 5 है, अब यहाँ पे सबसे पहला है तो आपका x होता है, तो x पहचान नहीं पा रहे हो, तो sir यह आपका यहाँ पे y coordinate फैब है, पर x coordinate यहाँ पे 0 होता है, जब भी कोई point किसी axis के उपर में ही लाए करें, तो वो coordinate आपका होगा, पर जो x coordinate होता है वो 0, means y axis पे कोई अगर point होगा, तो y coordinate तो होगा, पर x coordinate 0 होगा, उसी पर गर y axis पे कोई point होगा, तो y coordinate 0 होगा, और x coordinate कुछ न कुछ होगा, means x axis पे y coordinate 0 होता है, और x coordinate कुछ न कुछ होता है, उसी पर गर y axis पे x coordinate 0 और y तो है, तो देखिए, तो l का coordinate क्या हम लोग मिला, 0,5, तो इसको भी right करते हैं हम लोग, तो l point का coordinate है, 0,5, उसी पर कर आपको बतलाना है, the coordinates of the point M M کا means M point का coordinates क्या यह बतलाना है तो figure के help से बताएंगे यहाँ पे देखिए M point कहा है तो M point आपका रहा देखिए ध्यान से M point कहां पर है तो M coordinate आपका यहाँ पर रहा सर देखिए M coordinate यह है यहाँ पे है ठीक है सर तो यह आपका x-axis को उपर में है तो जब x-axis पे होगा तो कुछ point होगा तो x-axis आपका यहाँ पर –3 है पर y पता नहीं तो y आपका 0 होगा देखे तो देखे 0 से ने start होगा 0 फिर 1 –1 –2 –3 तो x-coordinate आपका –3 और y-coordinate आपका 0 तो इसको point का coordinate है –3,0 I hope यह 3.2 का question number 2 की figure के help से हमने सारा question को solve कर रहा है I hope कि अगर कहीं dot हो तो please comment section में comment जरूर किज़ेगा ऐसे तो आपको समझ में आ चुका होगा ठीक है और हाँ student मैं आपके लिए यहाँ पे हरे कुसन को बताने के लिए ततपर हूँ और आपका फर्स बनता है मेहनत से पढ़ाई करना और अच्छे marks लाना और हाँ आप मुझे support करोगे तो ही न मैं आपको अच्छे से पढ़ा पाऊंगा इसलिए आप हमारे channel के साथ जुड़ जाए तो ठीक है next video मिलते है थैंक यू झाल मिलते हैं соврем् progress करोगे घर हमारे च घचता है लाना है खवे ततपर है को शिस प्लाओ सेर करना है रईका लगा यंगाउर थांगा दोन प ineasons खरस makes लावा